Hello students, welcome to Magnet Brains, this is Anamika Singh. कैसे हैं बेटा आप सभी? सो, मैं आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे एंड हाजिर हो चुके होंगे आज के सेशन में, आज की इस प्यारी सी वीडियो में, जहां मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूं क्लास नाइन्थ में हमारा जो कार्य और ऊर्जा वाला चैप्टर है, इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन, और वो है बेटा NCERT solution. जी हाँ, बिल्कुल सही सुना है आपने। आज के सेशन में हम हमारे NCERT solutions में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, है तो बहुत सारे, तो पूरे तो हम डिस्कस नहीं कर सकते हैं, लेकिन यस आज के सेशन में हम एक से लेकर दस तक के पूरे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग आज का ये सेशन होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार आज की ये क्लास होने वाली है। सो पहले ही वीडियो को लाइक कर देना, पहले ही वीडियो को शेयर कर देना एंड इसी के साथ साथ चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को। इसे शुरू करने के पहले मैं आप सभी को थोड़ी सी जानकारी देना चाहती हूँ हमारे इस प्यारे से चैनल के बारे में। सो, यदि आप क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ में किसी भी क्लास में है ना बेटा, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की जो क्लासेस है वो अटेंड कर सकते हैं एंड किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेस नहीं करना है और ना ही किसी भी तरह की कोई पेमेंट करनी है, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ, हम पांच स्टेट बोर्ड कवर करते हैं, जैसे UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board, Delhi board and जितनी भी चीज़ें हम कवर करते हैं बेटा वो सब होती है अरेंज फॉर्मेट में, जहां बेसिक से लेकर एडवांस लेवल हम लेकर चलते हैं और आप सबके डाउट्स करते हैं सॉल्व। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस कहानी की, NCERT solutions. तो बेटा अब क्या है ना कि जितने भी NCERT solutions अभी मैं एक से लेकर दस तक आपको जितने क्वेश्चंस यहाँ पर करवाऊंगी, इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट अभी मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ, और वो ये है कि भाई सबसे पहले तो हमारा बेसिक अच्छे से स्ट्रांग होना चाहिए। क्वेश्चन का आंसर अगर हमें कॉन्सेप्ट क्लियर होता है तो क्वेश्चन का आंसर हम अच्छे से लिख सकते हैं। नाइन्थ क्लास एक ऐसी क्लास होती है जो हमारा बेस स्ट्रॉन्ग करती है क्लास टेंथ के लिए। आपको एज इट इज वहां नहीं पढ़ना है, आपको मिलेंगे दूसरे चैप्टर्स लेकिन इससे रिलेटेड ही होंगे। और हम नाइन्थ क्लास में ही अगर लिखने की हैबिट सीख जाएंगे तो टेंथ में हमें उतनी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। क्लियर? तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये रहा आज का पहला क्वेश्चन। निम्न सूचीबद्ध क्रियाकलापों को ध्यान से देखिए और अपनी कार्य शब्द की व्याख्या के आधार पर तर्क दीजिए कि इनमें कार्य हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। सो, अब मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनेंगे। पहली बात तो कार्य होता क्या है इस पे थोड़ी सी मैं चर्चा करती हूँ। क्यों? क्योंकि आपको अलग अलग एग्जाम्पल्स अभी आपको मिलेंगे, सेंटेंस दिए गए हैं।
अगर आपको कार्य की परिभाषा, डेफिनेशन आपको अच्छे से पता है ना, तो आप बता सकोगे कि हाँ किस या किस एग्जाम्पल में या किस आ, आपको सेंटेंस में ऐसा लग रहा है कि काम हुआ है, और उसको पढ़ के आप समझ जाओगे नहीं नहीं यहाँ पे काम नहीं हुआ है। मैं आपको डायरेक्ट नहीं बता रही हूँ, पहले कॉन्सेप्ट बताती हूँ। तो बेसिकली बेटा जो वर्क होता है ना, यानी कि जो कार्य होता है, इसके लिए पाठ्यगत प्रश्न में मैंने आपको बताया था दो चीजें क्या होती हैं भैया, इंपॉर्टेंट होती हैं। कितनी चीजें? दो चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं। पहली चीज तो कि उस पर कोई ना कोई क्या लग रहा हो बेटा, फोर्स, यानी कि क्या लग रहा हो, बल। और दूसरी चीज कि उसका क्या हो रहा हो, डिस्प्लेसमेंट, है ना, यानी कि भैया फोर्स लगने पर उसमें क्या हो रहा हो, विस्थापन हो रहा हो। क्या कहा मैंने आप सभी से कि फोर्स लगने पर उसमें क्या हो रहा हो, डिस्प्लेसमेंट, यानी कि क्या हो रहा हो बेटा, विस्थापन। सो निम्न सूचीबद्ध क्रियाकलापों को ध्यान से देखिए, अपनी कार्य शब्द की व्याख्या के आधार पर तर्क दीजिए कि इनमें कार्य हो रहा है या नहीं। तो हमने क्या जाना कि सुमा एक तालाब में तैर रही है। हमने क्या देखा, सुमा जो है भैया वो एक लड़की है और वो एक तालाब में तैर रही है। आपको बताना है कि यहाँ पर काम हो रहा है या नहीं, और मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि काम हो रहा है या नहीं, उसके लिए आपको दो ही चीजें ध्यान में रखना है कि उस पर कोई ना कोई बल लगाया होगा और बल लगाने पर वो वस्तु क्या हुई होगी, डिस्प्लेस्ड, यानी कि विस्थापित हुई होगी, ठीक है ना। अब दोनों शर्तों में से, है ना, दोनों शर्तों में से अगर एक का भी पालन हो रहा है दूसरे का नहीं, तो फिर वो कार्य नहीं माना जाएगा। मान लेते हैं कि हमारे सामने एक बहुत बड़ी सी दीवार है और हम उसे एक फोर्स लगा रहे, धक्का मारे जा रहे, पर वो विस्थापित ही नहीं हो रही है, तो क्या यहाँ पर कार्य हुआ? आप क्या बोलोगे, अरे मैंने तो बड़ा काम किया आज, मैंने बहुत सारा काम किया, मैंने दीवार पर बहुत फोर्स लगाया, लेकिन वो विस्थापित नहीं हुई। सो Physics की भाषा में भैया ध्यान से सुनिएगा, भौतिक विज्ञान की भाषा में ये काम नहीं है। सो, काम काम तब होगा जब ये दोनों ही शर्तें क्या होंगी बेटा, पूरी। सो, हमने क्या देखा, सुमा एक लड़की है और वो एक तालाब में तैर रही है, तो कार्य हो रहा है या नहीं? तो अगर वो तालाब में तैर रही है तो भैया तैरने के लिए उसने बल लगाया है ना, और बल लगाने के बाद वहां विस्थापन भी हुआ, वो आगे भी तो बढ़ी। सो यस डेफिनेटली यहाँ पर काम हुआ है। सो, कार्य हो रहा है क्योंकि यहाँ विस्थापन हो रहा है। सुमा पानी को पीछे धकेल रही है और पीछे धकेल रही है और उसके बाद विस्थापन हो रहा है। तो हमने देखा फोर्स लगाया, उसने पानी को पीछे धकेला और उसके बाद वो आगे भी बढ़ती गई। That means यहाँ काम हो रहा है क्योंकि यहाँ दोनों ही शर्तें जो हैं वो फॉलो की जा रही हैं, मतलब पूरी हो रही है, समझे। दूसरा क्वेश्चन कि एक गधे ने अपनी पीठ पर बोझा उठा रखा है। एक गधा है और उसने अपनी पीठ पर बोझा केवल उठाकर रखा है, तो भैया यहाँ कोई काम नहीं होगा। मैंने आपको पहले भी बताया है बेटा एक्चुअली में पता है होता क्या है, कार्य नहीं होगा क्योंकि बोझे का विस्थापन बल की दिशा से 90 डिग्री पर होता है। बोझे का जो विस्थापन है बल की दिशा पर 90 डिग्री पर होता है और cos 90 कितना होता है बेटा, शून्य यानी कि जीरो होता है। तो किया गया कार्य भी कैसा हो जाएगा, शून्य यानी कि जीरो हो जाएगा। तो केवल सर पे सामान रखे रहना ये काम है क्या? नहीं भाई, ये काम नहीं है, है ना। तो मैंने आपको वो कूली वाला एग्जाम्पल देके समझाया था, मैंने आपको ऑलरेडी कूली वाला एग्जाम्पल देकर समझाया है कि एक कूली है और कूली ने अपने सर पे ऐसा सामान जो है रखा ही हुआ है, तो क्या यहाँ पर काम होगा? तो हमने जाना था कि नहीं, फिर यहाँ पर काम नहीं होगा। सो एक गधे ने, यहाँ पे गधे का एग्जाम्पल दिया है, सो एक गधे ने अपनी पीठ पर बोझा उठा रखा है तो यहाँ पर कार्य नहीं होता है क्योंकि बोझे का विस्थापन बल की दिशा से 90 डिग्री पर हो रहा है और cos 90 कितना होता है भैया, जीरो होता है। चलिए अगली कहानी की तरफ आते हैं। एक पवन चक्की यानी जो विंड मिल होती है वो कुएं से पानी उठा रही है। क्या बोला बेटा मैंने आप सभी से कि जो एक पवन चक्की है, विंड मिल है, ये कुएं से क्या कर रही है, पानी उठा रही है। तो क्या यहाँ पर काम हुआ क्या? अगर पवन चक्की की सहायता से कुएं से पानी उठाया जा रहा है तो बिल्कुल काम हुआ, क्योंकि यहाँ पर फोर्स भी लग रहा है, यहाँ जल का विस्थापन हो रहा है, गुरुत्वीय बल के विरुद्ध, गुरुत्वीय बल के विरुद्ध पानी जो है ऊपर उठाया जाता है। गुरुत्वीय बल बोले तो भैया ये तो पृथ्वी की तरफ लगता है, गुरुत्वीय बल तो पृथ्वी की तरफ लग रहा है, पानी को ऊपर उठाया जा रहा है, तो हाँ काम तो यहाँ पर हो रहा है। सो, हमने देखा कि यहाँ पर काम हुआ। ये ऐसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, ठीक है। एक हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया हो रही है, सो क्या यहाँ पर काम होगा? तो ध्यान से सुनो, एक पौधा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के समय कोई काम नहीं कर रहा होता है, है ना। आप ध्यान से सुनो कि जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है यहाँ पर बल और विस्थापन शून्य है। फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस एक ऐसी प्रोसेस होती है जहां पर जो प्लांट्स होते हैं वो सनलाइट की हेल्प से, बेटा सूर्य के प्रकाश से अपना खाना बनाने का काम करते हैं। क्या कहा मैंने आप सभी से कि जो प्लांट्स होते हैं वो सनलाइट की हेल्प से, सूर्य के प्रकाश से अपना खाना बनाने का काम करते हैं। और बात ये आती है कि इसके लिए उन्हें एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होता है, है ना, पहला पॉइंट। इसी के साथ साथ इन्हें और क्या चाहिए होता है, एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, पानी चाहिए होता है, सनलाइट तो है, फिर वो खाना बनाते हैं। भाई ये यहाँ पर ना बेसिकली एक अलग प्रोसेस हो रही है, फोटोसिंथेसिस एक क्रिया है, लेकिन यहाँ काम नहीं हो रहा है। तो एक पौधा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के समय कोई काम नहीं कर रहा है क्योंकि बल और विस्थापन दोनों ही यहाँ पर शून्य है, है ना। ना ही कोई बल लग रहा है, ना ही कोई विस्थापन हो रहा है। एक इंजन ट्रेन को खींच रहा है। अच्छा ये ध्यान से सुनो, इस स्थिति में तो काम हो रहा है। अगर एक इंजन है और वो ट्रेन को खींच रहा है, क्योंकि इंजन ट्रेन को खींचता है तो बल लग रहा होगा, जब बल लगा उसने खींचा तो वो विस्थापित भी हुआ और ट्रेन में विस्थापन होगा। अगर इंजन का विस्थापन तो ट्रेन का विस्थापन, दैट मीन्स यहाँ पर क्या हुआ है बेटा, काम हुआ है। अभी आगे और भी एग्जाम्पल्स है, दैट मीन्स यहाँ काम हुआ है। मैंने बोला ना सिंपल से दो कॉन्सेप्ट ध्यान रखना कि एक तो भैया फोर्स लगेगा ही लगेगा और फोर्स लगने पे क्या होगा, विस्थापन होगा ही होगा। तभी तो बेटा इसका फॉर्मूला क्या है, सो भैया इसका फॉर्मूला भी एफ एस ही तो है। अरे भाई इसका फॉर्मूला भी क्या है, एफ एस ही तो है। यानी कि भैया आपको अगर वर्क जानना है तो आपको फोर्स पता होना चाहिए, एस पता होना चाहिए, दैट मीन्स क्या पता होना चाहिए, विस्थापन पता होना चाहिए। क्लियर, समझे कि नहीं समझे, हाँ या ना? अच्छा, और आते हैं अब हम, अनाज के दाने सूर्य की धूप में सूख रहे हैं, क्या यहाँ पर काम होगा क्या? आपको लग रहा है कि जो अनाज के दाने हैं, जैसे आपने कई बार नोटिस किया होगा जब हमारे यहाँ गेहूं जब घर में आते हैं तो उसे धूप में पहले तो सुखाया जाता है, है ना, और जब धूप में उसे सुखाया जाता है तो अनाज के दाने सूर्य की धूप में अगर सूख रहे होंगे तो क्या काम माना जाएगा भाई? कैसे काम माना जाएगा? क्या यहाँ पर कोई फोर्स लग रहा है इस पूरे प्रोसेस में? और फोर्स लगने के बाद अनाज के दाने डिस्प्लेस्ड हुए क्या? ऐसा कभी होता है कि हम अपने घरों में ऊपर छत पे, है ना, या खुले में अगर गेहूं को सुखा रहे हैं और बाद में आते हैं थोड़ी देर बाद तो देखते हैं कि यार उस पर एक फोर्स लगा और गेहूं के दाने जो है वो विस्थापित हो गए। बेहोश हो जाओगे अगर ऐसा कुछ हो गया तो, है ना, समझ रहे हो भाई, तुमको ऐसा लगेगा कि यार ये कैसे हो गया, मैं नहीं मान सकता। तो भाई ऑब्वियसली ये चीज होती है। तो यहाँ पे कोई काम हुआ नहीं माना जाएगा। सो अनाज के दाने सूर्य की धूप में सूख रहे हैं, यहाँ कोई काम नहीं हुआ है, क्योंकि अनाज के दाने धूप में सुखाते समय इस पर कोई बल नहीं लगता है और ना ही कोई विस्थापन होता है। अब पता है जनरली क्या होता है, ऐसे एग्जाम्पल्स आ जाते हैं, कोई टीचर पूछ लेता है बच्चे से, बच्चा कांप जाता है, डर जाता है, बच्चे को लगता है कि यार इसमें काम हो रहा होगा, मैम हो रहा होगा। आप दिमाग तो लगाते ही नहीं हो कि भाई बल हुआ, विस्थापन हुआ, नहीं तो आपने काम कैसे बोल दिया? आपने पता है काम कैसे बोला? आपने सोचा कि यार धूप में गेहूं रखे हैं, सूख रहे हैं तो काम ही हुआ होगा। ऐसे कैसे? मैंने आपको कई एग्जाम्पल बताए जो सुबह से लेकर रात तक कई बार ऐसा होता है कि हम दिन भर में न जाने कितने काम करते हैं, लेकिन सारे काम में काम हो रहा है, ऐसा नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, एक पाल नाव जो पवन है ऊर्जा के कारण गतिशील है, है ना, इस स्थिति में कार्य हो रहा है। पाल नाव की बात करते हैं यानी कि सेल बोट, क्योंकि पवन ऊर्जा द्वारा बल लगाने पर जो सेल बोट है ना उसमें गति होती है, और गति होती है तो वो बोट आगे बढ़ती है, यानी कि उसमें क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है, यानी कि बेटा क्या होता है, विस्थापन होता है। समझे कि नहीं समझे? तो ये सिंपल सा प्यारा सा हमारा पहला क्वेश्चन, ज्यादा सिंपल तो नहीं था, थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया ये। डिफिकल्ट इसलिए हुआ क्योंकि हमें यहाँ पर कई सारी चीजों पर चर्चा करनी पड़ गई, है ना।
और हालांकि इतना डिफिकल्ट नहीं था, मेन कॉन्सेप्ट की वर्क यानी काम क्या होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर सेकंड ये रहा बेटा आप सभी के सामने। बहुत ध्यान से सुनिएगा, एक पिंड को धरती से किसी कोण पर फेंका जाता है, है ना। कोई ऐसा कोण है जिसकी कोई ऐसा एंगल है जो जिसके बेस पर किसी भी ऑब्जेक्ट या पिंड को धरती से किसी एंगल पर बेसिकली फेंकने की बात चल रही है। जैसे मैंने कोई ऑब्जेक्ट लिया, कोई पिंड है और मैंने किसी एक एंगल से इसे ऐसे करके थ्रो किया, फेंका, और ये एक वक्र पथ पर चलता है। बताऊंगी अभी वक्र पथ क्या होता है, और वापस धरती पर आ गिरता है। पिंड के पथ के प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की बीच ही क्षैतिज रेखा पर स्थित है और पिंड पर गुरुत्व बल के द्वारा बेसिकली कितना काम किया गया, सिर्फ इतना ही आपको बताना है। सो, मुझे एक बात बताओ, अगर मैं किसी पिंड को लेती हूँ और मैं अगर उसे किसी फोर्स या बल से फेंकती हूँ तो किसी ना किसी एंगल पर जाएगा, एंगल कुछ भी हो सकता है। और अब जब वो जाएगा ना तो ऐसा है कि पहले वो ऊपर जा रहा है, देन वो नीचे जाएगा। ये चीज संभव है क्या कि मैंने किसी पिंड को ऐसे फेंका कि ये ऊपर के ऊपर ही आसमान में चला गया? ये तो पॉसिबल नहीं है, ये तो संभव नहीं है। तो होता क्या है, मान लेते हैं कि यहाँ पर कोई पिंड था, हमने जब उसे फेंका सो यही पथ, पहली बात तो उसका वक्र पथ होगा, और आपको पता है कि यहाँ ग्रेविटेशन गुरुत्वाकर्षण काम करता है बेटा, जिसके माध्यम से या जिसके थ्रू ये ऑब्जेक्ट वापस कहाँ पर आ जाएगा, धरती पर आ जाएगा। जिसके थ्रू या जिसके माध्यम से बेटा ये ऑब्जेक्ट वापस कहाँ पर आ जाएगा, धरती पर आ जाएगा। अरे समझे कि नहीं समझे? सो ये जो कहानी मैंने आपको बताई है, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी, उम्मीद करती हूँ कि अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब एक चीज और, ये इसकी प्रारंभिक स्थिति है और ये एक क्षैतिज रेखा आपको दिखाई दे रही होगी इनके बीच की, और ये इसकी कौन सा बिंदु है, अंतिम बिंदु। ये इसका प्रारंभिक बिंदु था, इनिशियल पॉइंट जिसे हम बोलते हैं, और ये इसका अंतिम बिंदु है जिसे हम फाइनल पॉइंट बोलते हैं। सो एक पिंड को धरती से किसी कोण पर फेंका जाता है, यह एक वक्र पथ पर चलता है और वापस धरती पर आ गिरता है। पिंड के पथ के प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच एक क्षैतिज रेखा जो है, और मतलब पिंड के पथ के प्रारंभिक तथा अंतिम बिंदु एक ही क्षैतिज रेखा पर स्थित है, और हमने देखा कि यही रेखा इसकी क्या है, क्षैतिज रेखा है। आप बताओ किया गया कार्य क्या है। सो, पहली बात तो अगर हम इनके बीच की और बात करते हैं, जैसे ये यहाँ पर विस्थापन लेकर चलते हैं और जो ग्रेविटेशन होगा वो नीचे की तरफ ही जाएगा, सो इनके बीच का जो एंगल बनेगा वो कितना बढ़ेगा बेटा, 90 डिग्री बनेगा। कितना बनेगा, 90 डिग्री ऑब्वियसली बनेगा। इस चीज का ध्यान रखना कि विस्थापन के बीच की बात करें और जो इनका बेसिकली किसके बीच की बात करें, ग्रेविटेशन, उसके बीच में जो एंगल बन रहा है वो 90 डिग्री बन रहा है। अब एक पॉइंट आती है, हमें यहाँ किया गया कार्य निकालना है। सो अगर हम इसके बेस पर देखकर चलते हैं एमजीएच को, सो हम क्या पाएंगे या हम क्या देखेंगे कि भैया हमारा मास, मान लेते हैं कि जो ऑब्जेक्ट जिस पिंड को फेंका जा रहा है वो किसी ना किसी उसमें कोई ना कोई मास तो होगा ही। मान लेते हैं कि उसका जो मास है वो एम है बेटा।
कितना है वो है m, कुछ भी हो सकता है। G की वैल्यू क्या होती है, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होती है और इनकी हाइट की अगर हम बात करेंगे इसमें जीरो होगी और अगर हम इस पूरे का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना निकल कर आएगा, शून्य यानी कि जीरो। सो इसके आधार पर किया गया कोई कार्य नहीं है, अर्थात ये क्या हो जाएगा, शून्य यानी कि जीरो, है ना। किया गया कोई कार्य यही बोलेंगे कि नहीं हुआ है, क्यों? क्योंकि कार्य कैसा है, शून्य यानी कि जीरो है। सो वस्तु क्षैतिज रूप से विस्थापित होती है, बिल्कुल यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट कुछ इस प्रकार से हो रहा है, ये विस्थापित हो रही है क्योंकि जमीन पर एक विशिष्ट कोण पर फेंकी गई वस्तु के प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच जिस भी एंगल से इसे फेंका गया है, है ना, जिस भी एंगल से इसे फेंका गया है उसके और अंतिम स्थिति के बीच में क्या एक क्षैतिज रेखा है, है ना। और हमने क्या रेखा, वस्तु पर गुरुत्वाकर्षण बल ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर कार्य करता है, ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे की ओर लग रहा है, विस्थापन कैसे हो रहा है ऐसे, और इनके बीच का जो कोण बनेगा वो कितना बनेगा, 90 डिग्री बनेगा। हाँ, ऐसे भी निकाल सकते हैं कि कॉस 90 कितना होता है, जीरो, है ना, और इसके आधार पर हम फॉर्मूला पुट करेंगे तो भी हमारा कार्य शून्य यानी कि जीरो ही निकल कर आएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं बेटा। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। एक बैटरी बल्ब जलाती है, इस प्रक्रम में होने वाले ऊर्जा परिवर्तनों का आपको यहाँ पर वर्णन करना है कि एक बैटरी जो है वो बल्ब को जलाने का काम करती है और इसमें होने वाला जो परिवर्तन है ऊर्जा परिवर्तन वो कौन सा होगा। सो बैटरी की रासायनिक ऊर्जा यहाँ पर वैद्युत ऊर्जा में क्या होती है, बदल जाती है। जो केमिकल एनर्जी है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज हो जाती है, जिसे फिर प्रकाश ऊर्जा और ऊष्मा ऊर्जा में क्या किया जाता है, परिवर्तित। लाइट एनर्जी और है ना हीट एनर्जी में क्या किया जाता है, चेंज। आते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फोर, थोड़ा सा इसे ध्यान से समझेंगे बेटा। 20 किलोग्राम द्रव्यमान पर लगने वाला कोई बल है ना, इसके वेग को 5 मीटर पर सेकंड से 2 मीटर पर सेकंड में परिवर्तित कर देता है। सो बल के द्वारा किए गए कार्य का आपको सिंपली यहाँ पर क्या करना है, कैलकुलेशन यानी कि परिकलन करना है। सो आपको क्या क्या चीजें गिवन है पहले तो आप वो नोट डाउन करो। तो आपको क्या क्या दिया है, सो ध्यान से सुनेंगे। जब हम इसे सॉल्व करने जाते हैं, पहली बात तो हमें उस वस्तु का क्या देकर रखा है, मास, हिंदी में जिसे हम क्या बोलते हैं, द्रव्यमान बोलते हैं। क्लियर? हिंदी में जिसे हम क्या बोलते हैं, द्रव्यमान बोलते हैं। और किसी भी वस्तु का मास कितना होता है, सो वो होता है 20 किलोग्राम। क्लियर? इस पर लगने वाला कोई बल, इसके वेग को 5 मीटर पर सेकेंड। पहली बात तो बेटा यहाँ पर आपको दो तरीके की वेलोसिटी मिलेगी, एक मिलेगी क्या, इनिशियल वेलोसिटी, हिंदी में जिसे हम क्या बोलते हैं, प्रारंभिक वेग बोलते हैं। क्लियर?
हिंदी में ये कौन सा वेग होता है? सो वो होता है प्रारंभिक वेग। और प्रारंभिक वेग बेटा हमें यहाँ पर कितना देकर रखा है? 5 मीटर पर सेकेंड। वहीं अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पर आपको और क्या मिलेगा? सो फाइनल वेलोसिटी मिलेगी। एंड फाइनल वेलोसिटी आपको यहाँ पर कितनी देकर रखी है, यानी कि बेटा अंतिम वेग आपको कितना देकर रखा है। क्लियर? सो ध्यान से सुनिएगा, अंतिम वेग की अगर मैं बात करती हूँ सो वो हमारा हो जाएगा यहाँ पर 2 मीटर पर सेकेंड, है ना। अब हमें पता है कि बल के द्वारा किया गया कार्य सिंपली हमें यहाँ पर फाइंड करना है, तो हम इसे निकालने के लिए सबसे पहले इनकी एक एक चीज को डिस्कस करेंगे और उसके लिए पहले तो मैं थोड़ी सी क्या बनाऊंगी भैया, जगह बनाऊंगी। सो, सबसे पहले तो आते हैं हम इनिशियली प्रारंभिक लेवल पर अगर बात करते हैं, प्राथमिक स्तर पर अगर हम बात करते हैं तो उसमें वेलोसिटी फाइंड करने, ठीक है ना, मतलब क्या एनर्जी फाइंड करने। सो, सबसे पहले तो मैं गतिज ऊर्जा निकाल रही हूँ, है ना। सबसे पहले तो गतिज ऊर्जा इनिशियल वेलोसिटी के लिए निकाल रही हूँ, है ना। और अगर मैं यहाँ पर गतिज ऊर्जा लगाती हूँ सो क्या हो जाएगी बेटा, हाफ एम वी स्क्वायर होगी। यहाँ पर वेलोसिटी कौन सी होगी बेटा, इनिशियल होगी। M हमारे पास 20 है, इनिशियल वेलोसिटी 5 स्क्वायर मतलब बोले तो 5 मल्टीप्लाई 5, इसको इससे डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा 10, और 10 का अगर 5 5 ज़ा 25 में मल्टीप्लाई करेंगे सो ये क्या हो जाएगा 250 जूल होगा। क्या हो जाएगा, सो ये हो जाएगा 250 जूल। दूसरी स्थिति के अब हम गतिज ऊर्जा यानी कि अगर अब हम फाइनल वेलोसिटी के आधार पर निकालें सो ये क्या हो जाएगा हमारा, ध्यान से सुनना। सो ये है क्या हमारा हाफ, ये है 20, वी स्क्वायर वेलोसिटी का स्क्वायर बोलेंगे, यानी कि कितना हो जाएगा 2 स्क्वायर मतलब 2 मल्टीप्लाई 2। अब इनका मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, सो भैया ये आ जाएगा क्या 40 जूल। कितना आ जाएगा बेटा, 40 जूल आ जाएगा। अब हमें बल के द्वारा किए गए कार्य का यहाँ पर क्या करना होगा, परिकलन करना होगा, जिसके लिए हम क्या देखेंगे, गतिज ऊर्जा का परिवर्तन। गतिज ऊर्जा में जो परिवर्तन हुआ उसके आधार पर हम यहाँ पर कार्य की क्या करेंगे, गणना। तो इनिशियल में से फाइनल माइनस कर दो, है ना। इसके लिए हम क्या करेंगे, इनिशियल में से फाइनल को माइनस कर देंगे, है ना। अच्छा सॉरी, फाइनल में से इनिशियल को क्या करेंगे, माइनस। और जब हम फाइनल में से इनिशियल को माइनस करेंगे तो यहाँ पर हमारा कार्य क्या आ जाएगा, सो किया गया कार्य आ जाएगा बेटा 210 जूल, है ना। क्या आ जाएगा, सो यहाँ पर हमारा किया गया कार्य जो है वो 210 जूल आएगा।
अगर कार्य किस तरीके से दिखाई दे रहा है, नेगेटिव। पहली बात तो कार्य नेगेटिव होता है क्या? सो बेटा हाँ, बिल्कुल सही कहा गया है कि जो कार्य होता है यानी कि भैया जो वर्क होता है वो कैसा होता है बेटा, नेगेटिव होता है। लेकिन एक कंडीशन है कि मैम वर्क नेगेटिव कब होता है, जब वो विरुद्ध काम कर रहा हो, या फिर क्या कहना चाहिए बेटा कि वो ऑपोजिट डायरेक्शन में काम कर रहा हो। समझे कि नहीं? तो हम बोल सकते हैं कि कार्य बल के विरुद्ध दिशा में किया जा रहा है, तभी हमने क्या जाना कि कार्य कैसा निकला है, नेगेटिव निकला है। सो, उम्मीद करती हूँ कि ये क्वेश्चन अच्छे से बन गया होगा। फटाफट से इसका एसएस ले लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए ये नेगेटिव क्यों आया, ये भी मैंने आप सभी को यहाँ पर क्या कर दिया है, एक्सप्लेन कर दिया गया है कि नेगेटिव वर्क का मतलब क्या होता है। तो चलिए यहाँ पर हमारे इस क्वेश्चन की कहानी होती है पूरी। नाउ अब आते हैं हम अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव। दस किलोग्राम द्रव्यमान का एक पिंड मेज पर ए बिंदु पर रखा जाता है या रखा है। ठीक है भाई, एक पिंड है जिसका मास कितना है बेटा, दस किलोग्राम है और वो मेज पर ए बिंदु पर रखा है। इसे बी बिंदु तक लाया जाता है और यदि ए तथा बी को मिलाने वाली रेखा क्षैतिज है तो पिंड पर गुरुत्व बल द्वारा किया गया कार्य कितना होगा। आपको यहाँ पर अपने आंसर के बारे में बताना है, उसकी व्याख्या करनी है। ठीक है, तो 10 किलोग्राम द्रव्यमान का एक पिंड है जो मेज पर ए बिंदु पर रखा गया है। मान लेते हैं कि वो पिंड है, है ना, ये रही एक टेबल यानी कि मेज, जिस पर 10 किलोग्राम द्रव्यमान का क्या रखा है, एक पिंड रखा है, है ना, जिस पर यहाँ पर 10 किलोग्राम का क्या रखा है, एक पिंड रखा है। क्लियर? सो हमने जाना कि 10 किलोग्राम द्रव्यमान का एक पिंड मेज पर ए बिंदु पर रखा गया है। ये बिंदु हम इसका ए बिंदु मान लेते हैं। अब इसे बी बिंदु तक ले जाया जाता है। यदि ए बी को मिलाने वाली रेखा कैसी है, क्षैतिज है। अगर हम इसे बी बिंदु तक लेकर जाते हैं और इनको मिलाने वाली जो रेखा है वो कैसी होगी, क्षैतिज होगी, सीधी रेखा बोल सकते हैं, कहना ये कुछ इस तरीके की रेखा होगी। तो पिंड पर गुरुत्व बल के द्वारा किया गया कार्य कितना होगा, आपको इसका कैलकुलेशन करना है कि फिर यहाँ से यहाँ पहुंचने में काम कितना किया गया। अच्छा एक बात बताओ, चूंकि पिंड की गति अर्थात उसका जो विस्थापन है वो क्षैतिज दिशा में हो रहा है, जबकि गुरुत्वीय बल जो है वो ऊर्ध्वाधर नीचे की दिशा में लगता है। ये विस्थापन ऐसे हो रहा है और गुरुत्वीय बल कहाँ लगता है भैया? सो गुरुत्वीय बल तो इसे नीचे की दिशा में लगता है, इस साइड लगता है, हाँ या ना। विस्थापन यहाँ हो रहा है, गुरुत्वीय बल तो ऐसे नीचे लगा है, नीचे की दिशा में लगता है। अर्थात बल की दिशा और विस्थापन की दिशा के बीच में जो कोण बनेगा फिर वो कितना बनेगा, 90 डिग्री बनेगा। और अगर 90 डिग्री बनेगा तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, यानी विस्थापन बल की दिशा में नहीं हो रहा है, इसीलिए यहाँ पर किया गया कार्य क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि कॉस 90 कितना होता है भैया, सो कॉस 90 होता है शून्य, जो बेसिकली हमें बताता ही है कि यहाँ पर किया गया कार्य क्या हो जाएगा, शून्य। समझे कि नहीं समझे? मैंने आपको हर कंडीशन, हर स्टेज बताई है कि काम किस दिशा में पॉजिटिव हो सकता है, काम किस दिशा में नेगेटिव हो सकता है, या फिर काम किस दिशा में शून्य यानी कि जीरो हो सकता है। तो हमने जाना कि अगर 10 किलोग्राम द्रव्यमान का एक पिंड है, जैसे कि मैंने आपको ये टेबल पे रख के बताया, मान लेना था कि आपको ये टेबल है, टेबल ज़्यादा सुंदर नहीं दिख रही है ना, कोई बात नहीं मेरे प्यारे प्यारे बच्चे हो, मुझे पता है तुम लोग इस चीज़ को बेटर तरीके से समझते हो। सो, हमने जाना कि 10 किलोग्राम द्रव्यमान का एक पिंड मेज पर ए बिंदु पर रखा गया है। सो, ये ए बिंदु पर रखा था, हमने जाना कि इसे बी बिंदु तक लाया जाता है और यदि ए तथा बी को मिलाने वाली एक रेखा क्षैतिज है, ऐसी है, तो पिंड पर गुरुत्व बल द्वारा किया गया कार्य क्या होगा? तो हमने जाना यार ग्रेविटी तो नीचे अर्थ की तरफ काम करती है और विस्थापन जो है वो तो क्षैतिज रेखा में हो रहा है, तो आपको बताना है कि किया गया कार्य क्या होगा। तो भैया जब इनके बीच का एंगल आपको पता है ना काफी मैटर करता है, जब इनके बीच का एंगल 90 डिग्री, 90 डिग्री कह रहे हैं, 90 डिग्री बन रहा है, इसका मतलब कि किया गया कार्य क्या होगा, शून्य यानी कि जीरो। That's it. Now अब आते हैं हम हमारे अगले प्रश्न की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ कि क्वेश्चन नंबर सिक्स हमसे क्या बोलता है। भाई मुक्त रूप से गिरते एक पिंड की स्थितिज ऊर्जा लगातार कम होती जाती है, क्या ये ऊर्जा संरक्षण नियम का उल्लंघन करती है? आपको इसका क्या बताना है, कारण बताना है, है ना। आपको इसका क्या बताना है बेटा, कारण बताना है। तो क्या सच में ऐसा होता है कि स्थितिज ऊर्जा मुक्त रूप से गिरते एक पिंड की स्थितिज ऊर्जा लगातार कम होती है क्या बेटा? होता तो है ऐसा। मैंने आपको ना एक्टिविटी करवाई थी जिसमें हमने एक एक्टिविटी के माध्यम से इसे बहुत ही विस्तार पूर्वक जाना था, बड़ा ही विस्तार पूर्वक इसे समझा था। अब मान लेते हैं कि मेरे पास कोई बॉल है, है ना, जिसे मैंने एक ऊंचाई पर रखा है, है ना, ये एक बॉल है और ये एच ऊंचाई पर रखी गई है, ये बॉल है और हमने इसे एच ऊंचाई पर रखा है। तो अभी यहाँ पर जो ये ऊपर इसे रखा गया है, यहाँ इसकी कौन सी ऊर्जा है भैया? यहाँ पर होगी इसकी स्थितिज ऊर्जा जो कि ज्यादा होगी। कैसी होगी बेटा? ऑब्वियसली कैसी होगी, ज्यादा होगी। और जैसे ही मेरे हाथ में मान लेते हैं जिसको मैंने किसी ऑब्जेक्ट को एक ऊंचाई पर रखा और मान लेते हैं कि अगर मैं इसे छोड़ती हूँ फिर मैम क्या होगा, तो ध्यान से सुनो, यहाँ पर अब ऊर्जा का होगा रूपांतरण, स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में बदलेगी। एंड वेरी इंपॉर्टेंट कि जो स्थितिज ऊर्जा है, बेसिकली ऐसा बोलना चाहिए कि जो स्थितिज ऊर्जा है अभी जो सबसे ज्यादा थी अब वो धीरे धीरे करके कम होगी, और फिर जब ये धीरे धीरे करके डिक्रीज होना स्टार्ट होगी ना, क्या यहाँ पर बढ़ना स्टार्ट होगा। जैसे जैसे ये नीचे जाएगी स्थितिज ऊर्जा कम होती जाएगी और क्या बढ़ती जाएगी, तो जैसे जैसे ये नीचे जाएगी, ध्यान से सुनिए, इसकी जो स्थितिज ऊर्जा है वो तो जरूर कम होगी, लेकिन एक ऐसी ऊर्जा है जो बढ़ती जाएगी। एंड वो कौन सी ऊर्जा है जो बढ़ती जाएगी? सो उसका नाम है क्या बेटा? गतिज ऊर्जा। क्या बोलेंगे हम उसे? सो हम बोलेंगे गतिज ऊर्जा, क्योंकि ये क्या होती जाएगी? बढ़ती जाएगी। तो मैम सच में ऐसा होता है? हाँ भाई ऐसा होता है। स्थितिज ऊर्जा किसी भी वस्तु की बेटा स्थिति को प्रदर्शित करती है और जो गतिज ऊर्जा होती है वो किसी भी वस्तु को गति की आ, मतलब गति के बारे में बेसिकली उसके बताती है या फिर उसकी गति का बोध कराती है। ठीक है, तो हमने जाना कि जैसे ही इसे छोड़ा इस ऑब्जेक्ट ने गति करना स्टार्ट किया और उसमें गतिज ऊर्जा क्या हो गई, बनी, यानी कि आई। और हमने जाना कि जब अर्थ पर पहुंचेगी उसके पहले तक भी सबसे ज्यादा, जैसे जैसे नीचे जाएगी गतिज ऊर्जा बढ़ेगी और जैसे जैसे ये नीचे आती जाएगी गतिज ऊर्जा घटती है। क्या होती है फिर ये गतिज ऊर्जा घटने का क्या करती है भैया, काम करती है। ठीक है, समझे कि नहीं समझे इतना? चलो अब आते हैं इसे और अच्छे से यहाँ पर समझने के लिए। किसी बिंदु पर स्थितिज ऊर्जा में जितनी कमी होती है गतिज ऊर्जा में उतनी ही वृद्धि होती है। यानी कि जो बिल्कुल ऊंचाई पर स्थितिज ऊर्जा कैसी थी, ज्यादा थी। मैंने बोला ना बेटा ऊंचाई पर स्थितिज ऊर्जा कैसी थी, ज्यादा थी। मैम इसका मतलब यहाँ पर गतिज ऊर्जा कैसी होगी, तो यहाँ पर गतिज ऊर्जा होती है शून्य यानी कि जीरो। ऐसी स्थिति में फिर ये बिल्कुल ऊंचाई पर गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, सो यहाँ पर ये हो जाएगी शून्य यानी कि जीरो। सो किसी बिंदु पर स्थितिज ऊर्जा में जितनी कमी होती है गतिज ऊर्जा में उतनी ही क्या होती है, वृद्धि होती है। किसी ऊंचाई एच पर स्थितिज ऊर्जा अधिकतम होती है, जैसे जैसे वस्तु नीचे गिरती जाती है इसकी वेलोसिटी में वृद्धि होती है। बिल्कुल सही, सबसे ऊपर जैसे ही उसको ऑब्जेक्ट को छोड़ेंगे वेलोसिटी में वृद्धि होगी, सो उसकी गतिज ऊर्जा में भी क्या होगी, वृद्धि। मैंने यही चीज आपको अभी साइड में यहाँ पर बना कर लिखा कर पढ़ाई है कि जैसे ही उस ऊंचाई पर एच ऊंचाई तक किसी ऑब्जेक्ट को हम लेकर गए थे और जैसे ही हम उसे छोड़ेंगे और वो धरती पर जाएगा, सो गतिज ऊर्जा में क्या होगी, वृद्धि होगी। क्लियर? यानी कि काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और जब वस्तु पृथ्वी की सतह पर पहुंचने वाली होती है, आपको पता है सरफेस पर पहुंचने वाली होती है, तब इसकी इस गतिज ऊर्जा अधिकतम होती है और स्थितिज ऊर्जा क्या होती है, न्यूनतम।
अगर h is equals to zero होता है तो गतिज ऊर्जा कैसी होती है? न्यूनतम होती है। क्लियर? अब बात आ गई कि यहाँ तक के समझ में आया कि नहीं आया। आपको ऐसा तो नहीं लगा कि आपको मैंने बहुत अलग, आपको ऐसा तो नहीं लगा आपको मैंने बहुत अनोखी चीज पढ़ा दी? नहीं बेटा, बस कुछ कॉन्सेप्ट लाइफ में याद रहते हैं ना तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। मैम लेकिन हम बहुत कुछ कैसे कर सकते हैं कॉन्सेप्ट के बेस पे? जीवन में ना हर एक चीज़ का कॉन्सेप्ट होता है और वो हमें पता होना चाहिए। और हर चीज़ का, जैसे एक बात बताओ, हमारे घर में मम्मी खाना बनाए और हम खाना बनाए, डिफरेंस है कि नहीं? हम खाना बनाएंगे फैला के बनाएंगे, है ना, और हो सकता है कि हम जो मेथड यूज़ कर रहे हैं वो बहुत लेंदी मेथड हो खाना बनाने की, टाइम टेकिंग हो, इंग्रेडिएंट्स ज़्यादा लगते हो और आउटपुट भी उतना नहीं मिलता हो। लेकिन मम्मी जो खाना बनाएंगी टाइम भी इतना नहीं लगेगा, आउटपुट भी ज़्यादा मिलेगा, रिजल्ट भी ज़्यादा होगा, है ना, और भी बहुत सारी चीज़ें होंगी जो दिक्कत हमारे साथ आ रही थी मम्मी के सामने नहीं आएगी। सो बेसिकली होता ये है बेटा कि वो अगर हमें उसका भी नॉलेज होता खाना बनाने का, और वो कैसे होता है भाई सीखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तभी होगा, घर पे बनाएंगे खाना तभी बना सकते हैं। ऐसे ही मैंने आपको ये जो बताया है ना, ये डायग्राम की हेल्प से बताया है, इवन मैंने आपको इसकी एक्टिविटीज़ कराई हैं और एक्टिविटीज़ की हेल्प से ही आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आएंगे, वरना नहीं आएंगे, ध्यान रखना। सो, किसी बिंदु पर स्थितिज ऊर्जा में जितनी कमी होती है, गतिज ऊर्जा में उतनी ही क्या होती है बेटा, वृद्धि हो जाती है। और किसी ऊंचाई h पर स्थितिज ऊर्जा अधिकतम होती है, जैसे जैसे वस्तु नीचे गिरती जाती है इसकी वेलोसिटी में वृद्धि होती जाती है, और इस तरह स्थितिज ऊर्जा में कमी तथा गतिज ऊर्जा वाली गतिज ऊर्जा में वृद्धि होती है। और जब वस्तु पृथ्वी की सरफेस पर पहुंचने वाली होती है तब इसकी गतिज ऊर्जा अधिकतम, स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम होती है, क्योंकि हाइट जीरो है। तो ये कॉन्सेप्ट यहाँ पर डन। अतः ऊर्जा नष्ट नहीं हो रही है बल्कि परिवर्तित हो रही है, और प्रत्येक बिंदु पर काइनेटिक एनर्जी प्लस अगर हम पोटेंशियल एनर्जी की बात करें तो ये अचर है। अचर मतलब क्या हो जाएगा, कांस्टेंट बोलेंगे, है ना। अतः हम कह सकते हैं कि ऊर्जा संरक्षण के नियम का यहाँ पर उल्लंघन तो नहीं हुआ है, है ना। हमें जो लग रहा था कि इसका उल्लंघन हुआ है, सो ऊर्जा संरक्षण के नियम का बेटा यहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी उल्लंघन नहीं हुआ है। ओके, सो नाउ नेक्स्ट आते हैं, जब आप साइकिल चलाते हैं तो कौन-कौन से ऊर्जा रूपांतरण होते हैं। अच्छा एक बात बताओ, अभी तुम जैसे class 9th में आए हो, साइकिल चलाते हो? चलो तुम टेंथ में, टेंथ कह रहे हैं, एट्थ में रहे होगे, सेवेंथ में रहे होगे, सिक्स्थ में, फिफ्थ में, फोर्थ में, भाई तुम्हारे पास साइकिल तो होगी ही। और मैं तो कह रही हूँ चलो नहीं भी है तुम्हारे पास, दोस्तों के पास तो होगी, कभी तो चलाई होगी। तो क्या तुमने सोचा है कि तुम्हारे थ्रू पैडल मारने पर साइकिल आगे बढ़ती है, क्या यहाँ पर एनर्जी का रूपांतरण हुआ है?
या फिर एनर्जी रूपांतरित हुई है क्या? चलो समझते हैं। सो, जब आप साइकिल चलाते हैं तो कौन कौन से ऊर्जा रूपांतरण होते हैं? भैया जब साइकिल सवार बल लगाता है, इन शॉर्ट अगर मैं आपको बताऊं, कम से कम शब्दों में बताऊं कि भैया जो हमारी मसल एनर्जी है या मस्कुलर एनर्जी है वो किस में कन्वर्ट होती है? पैडल, जब हम पैडल मारते हैं तो वो मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है, है ना। तो जो हमारी मस्कुलर एनर्जी है, जब हम गाड़ी गाड़ी कह रहे हैं साइकिल चलाते समय पैडल मारते हैं, सो वो उसको उसकी यांत्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करती है। पेशीय ऊर्जा, हमने ताकत लगाई, पकड़ा अच्छे से, और फिर जो मैकेनिकल एनर्जी थी वो किस में कन्वर्ट हुई पैडल मारने से? भैया हमने पैडल मारा, उसको गति मिली, सो वहां पर वो गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो गई। साइकिल की गति किस में परिवर्तित हो गई? गतिज ऊर्जा में। सो जब साइकिल सवार बल लगाता है और पैडल घुमाता है तो इस प्रकार वह यांत्रिक कार्य कर रहा है, जिसके फलस्वरूप साइकिल के पहिए गति करने लगते हैं और यांत्रिक कार्य गतिज ऊर्जा में बदल जाता है। और इस गतिज ऊर्जा का कुछ भाग सड़क के द्वारा साइकिल के टायरों पर कार्यरत घर्षण बल का सामने करने में व्यय होता है, है ना। तो आपको मैंने कहानी बता दी है कि हमारे द्वारा साइकिल चलाने पर हमारी मस्कुलर एनर्जी, जो हमारी मसल्स की जो एनर्जी है, है ना, उसकी वो हमारी यांत्रिक ऊर्जा में जब हम पैडल मारते हैं तो यांत्रिक ऊर्जा तो किस में कन्वर्ट हो जाती है? तो ये कन्वर्ट हो जाती है गतिज ऊर्जा, तभी तो हमारी साइकिल आगे की तरफ गति में चलती है। आते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। जब आप अपनी सारी शक्ति लगाकर, जब आप अपनी बेटा सारी ही शक्ति लगाकर एक बड़ी चट्टान को धकेलना चाहते हैं, ध्यान से सुनेंगे, जब आप अपनी सारी शक्ति लगाकर एक बहुत बड़ी चट्टान है उसे धकेलना चाहते हैं तो इसे हिलाने में असफल हो जाते हैं, तो क्या इस अवस्था में ऊर्जा का स्थानांतरण होता है? आपके द्वारा व्यय की गई ऊर्जा कहाँ चली गई? आपने जो ऊर्जा व्यय की है ना बेटा, वो कहाँ चली गई, इसी के बारे में पूछा जा रहा है। तो भैया पहली बात तो होता यह है कि हाँ ऊर्जा का स्थानांतरण तो हुआ है, लेकिन चट्टान में विस्थापन नहीं होने के कारण ये शून्य हो जाता है, है ना। अब हमारे द्वारा व्यय की गई ऊर्जा के कारण चट्टान में थोड़ा सा विरूपण यानी डिफॉर्मेशन होता है और या ऊर्जा उसे विरूपित करने का प्रयास करती है, जिससे व्यक्ति थका हुआ महसूस करता है। देखो एक चट्टान को हिला पाना ना बहुत ही असंभव काम है। आप में और मेरे जैसे या आपके जैसे पचास लोग भी है ना, चट्टान को हिला पाना इतना आसान नहीं है, समझ रहे हो, इसे हिला पाना इतना आसान नहीं है। ओके, सो जब आप अपनी सारी शक्ति या फिर लगाकर एक बड़ी चट्टान को धकेलना चाहते हैं और इसे हिलाने में असफल हो जाते हैं, तो क्या इस अवस्था में ऊर्जा का स्थानांतरण होता है?
आपके द्वारा व्यय की गई ऊर्जा कहाँ चली जाती है? तो हमने जाना कि हाँ ऊर्जा का स्थानांतरण तो होता है, लेकिन चट्टान में विस्थापन नहीं होने के कारण ये शून्य हो जाता है, है ना। और हमारे द्वारा व्यय की गई ऊर्जा के कारण चट्टान में थोड़ा सा विरूपण हो जाता है और ऊर्जा उसे विरूपित करने का प्रयास करती है, जिससे व्यक्ति थका हुआ महसूस करता है। जिससे व्यक्ति क्या करता है भैया, थका हुआ बेटा महसूस करता है। अब आ जाते हैं हम हमारे प्रश्न क्रमांक नौ की तरफ। क्या बोल रहा है ये कि किसी घर में एक महीने में ऊर्जा की 250 यूनिटें व्यय की गई हैं, मतलब हमारे घर में एक महीने में 250 यूनिट हमने खर्च की है, तो उस ये ऊर्जा जूल में कितनी होगी? अब ये आपको एनर्जी बताना है, लेकिन किसमें बताना है, जूल में बताना है। ठीक है भाई, मैम आपको वो भी बता देंगे। तो पर आपको ये समझ में आ गया कि एक महीने में ऊर्जा कितनी व्यय की गई है, 250 यूनिट। सबसे पहली चीज, एक महीने में व्यय की गई ऊर्जा हमें क्या दी है, 250 यूनिट। एक यूनिट जो है वो किसके बराबर होता है, 3.6 मल्टीप्लाई 10 टू द पावर 6 जूल के, है ना। एंड 250 यूनिट किसके बराबर होगा, इसमें कर दियो, कर दो मल्टीप्लाई। हाँ अच्छा, एक यूनिट बोल दो या फिर एक किलोवाट आवर बोल दो, दोनों एक ही चीज है, ठीक है ना। तो ये किसके बराबर होता है, 3.6 मल्टीप्लाई 10 टू द पावर 6 जूल के। और 250 यूनिट किसके बराबर है, तो भैया फिर हमें पता है कि इस पूरे का मल्टीप्लाई इससे कर देंगे। तो जब हमने इस पूरे का मल्टीप्लाई इससे किया है ना, पहले तो हमने यहाँ पर इसमें जूल लगाया और जब हम इसे सॉल्व करेंगे ना बेटा, तो ये हमारा 9 मल्टीप्लाई 10 टू द पावर 8 जूल आएगा। सो एक महीने में व्यय की गई ऊर्जा कितनी हो जाएगी, 9 मल्टीप्लाई 10 टू द पावर 8 जूल। ठीक है, 9 multiply 10 to the power 8 joule is the right answer. And ये है हमारे आज का लास्ट क्वेश्चन, बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन है, है ना। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, तो ये सुनो। सबसे पहले क्वेश्चन में बोला है कि 40 किलोग्राम द्रव्यमान का एक पिंड धरती से 5 मीटर की ऊंचाई पर उठाया जाता है। सो, हमारे पास ये रही, मान लेते हैं धरती, और इस ऑब्जेक्ट को जिसका m कितना देकर रखा है 40 किलोग्राम, इसे कितनी ऊंचाई पर उठाया जाता है। सो, इसे की जी जो ऊंचाई है वो कितनी है, 5 मीटर है, ठीक है ना। सो हंड्रेड फोर्टी किलोग्राम द्रव्यमान का एक पिंड धरती से 5 मीटर की ऊंचाई तक उठाया जाता है और इसकी स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी। अच्छा मुझे एक बात बताओ, अगर यहाँ से यहाँ तक मैं पूरी स्थितिज ऊर्जा फाइंड करने जाऊं तो चलो सबसे पहले तो मैं इसकी स्थितिज ऊर्जा ही बेटा निकाल देती हूँ। सो इसकी स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी, सुनो सुनो सुनो, सबसे पहले तो हम इसकी काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक कह रहे भैया, पोटेंशियल एनर्जी निकालेंगे जो कि कितनी होती है, एम जी एच होती है, ठीक है ना। एंड एम कितना देकर रखा है हमारे पास, 40 देकर रखा है। जी हम कितना ले सकते हैं, यहाँ ऑलरेडी क्वेश्चन में 10 देकर रखा है। एंड एच हमारे पास कितना है भैया, 5 है। तो भैया ये पूरा कितना हो जाएगा बेटा, 2000 जूल हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 2000 जूल हो जाएगा। सो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमने स्थितिज ऊर्जा फाइंड कर ली। इसकी स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी, तो हमने जान लिया कि भैया अगर एक ऑब्जेक्ट जो है, एक पिंड जो है वो धरती से 5 मीटर की ऊंचाई तक उठाया जाता है और ऐसा करने पर वो वस्तु का जो द्रव्यमान है वो 50 किलोग्राम है, तो हमने जाना कि इसकी स्थितिज ऊर्जा पोटेंशियल एनर्जी 2000 जूल होगी। यदि पिंड को मुक्त रूप से गिरा दिया जाए, उस पिंड को फ्रीली छोड़ दिया जाए, तो जब पिंड ठीक आधे रास्ते पर है तो इस समय इसकी गतिज ऊर्जा का आपको क्या करना है, परिकलन करना है। अच्छा मेरी बात ध्यान से सुनो, पहली बात तो यहाँ से यहाँ तक कि हमें क्या निकालना होगी, सो यहाँ से यहाँ तक कि हम निकालेंगे पहले तो इसकी स्थितिज ऊर्जा, फिर हम यहाँ से इसकी गति को फाइंड कर पाएंगे, इसकी गतिज ऊर्जा को क्या कर पाएंगे, निकाल पाएंगे। अब हम आते हैं दूसरी कहानी की तरफ। ये थी हमारी पहली कहानी, अब आते हैं हम दूसरी कहानी और उससे निकालेंगे इसकी स्थितिज ऊर्जा। क्लियर? और इससे निकालेंगे इसकी स्थितिज ऊर्जा जो कि कितनी होती है भैया, M G H. Again same चीज एम जी एच ही लीजिएगा। अच्छा ये बताओ एम कितना दिया था, 40, ये होगा 10, एंड वेरी इंपॉर्टेंट ये कितना होगा, 2.5 होगा। एंड इन सब का अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं ना बेटा, तो ये आ जाता है 1000 जूल आ जाता है, ठीक है। सो 1000 जूल आ गया। अब हमसे कह रहे थे कि इसकी स्थितिज ऊर्जा कितनी है, यदि पिंड को मुक्त रूप से गिरा दिया जाए तो जब पिंड ठीक आधे रास्ते आता है तो उस समय इसकी गतिज ऊर्जा का परिकलन करना है। सो अब हमें आधे रास्ते तक आ जाए और इसकी गतिज ऊर्जा निकालनी है, तो हम ये जो स्थितिज ऊर्जा है जो पहले पूरी थी और फिर जो आधी थी, इन दोनों को आपस में क्या कर देंगे बेटा, माइनस कर देंगे। क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो यहां से हमारी क्या निकल जाएगी, गतिज ऊर्जा निकल जाएगी। तो हमने क्या किया भैया, जो 2000 जूल था यानी कि जो 5 मीटर की ऊंचाई की स्थितिज ऊर्जा थी उसको ले लिया हमने, और जो 2.5 मीटर ऊंचाई की गतिज ऊर्जा थी उसे ले लिया। तो हमने जाना कि फिर इसकी जो गतिज ऊर्जा है वो कितनी निकल कर आएगी भैया, वो 1000 जूल निकल कर आएगी, और यही इसका क्या होगा बेटा, करेक्ट आंसर होगा। एंड यही इसका क्या है, करेक्ट आंसर होगा। ओके चलिए, सो दैट्स इट।
आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि ये सेशन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। उम्मीद करती हूँ कि आज की क्लास आपको अच्छे समझ में आ गई होगी। वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलेंगे अब हम हमारे नेक्स्ट सेशन में। यहाँ पर होता है फाइनली आपका ये सेक्शन कंप्लीट एंड हमने यहाँ पर पूरे टेन क्वेश्चंस जो हैं वो बहुत ही अच्छे से फिनिश कर लिए हैं, ठीक है। सो, इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप मेरे सेशंस और कहाँ कहाँ अटेंड कर सकते हैं। सो, बेटा यूट्यूब पर मेरी लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस दोनों मिलेंगी आपको। एप्लीकेशन के थ्रू भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं एंड वेबसाइट के थ्रू जुड़कर भी आप मेरे सेशंस अटेंड कर सकते हैं। ई नोट्स और ई बुक के लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बाकी ये है हमारे हिंदी इंग्लिश मीडियम के टॉप कोर्सेज, जहां हम CBSE board, delhi board, bihar board, UP board, mp board, rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English, ये सब कुछ करवाते हैं कवर। सो मिलेंगे अब हम हमारे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you class.